Hello friend, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ. और आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर फोर जिसका नाम है हाउसेस we live in. इस चैप्टर में हमें पढ़ना है कि हाउस होता क्या है और किस किस तरह के हाउसेस होते हैं। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि हाउस कहते किसे हैं। The place where we live is called a house. वह स्थान जहाँ हम रहते हैं उसे कहते हैं house. An airy clean house is everyone's need. और एक हवादार और साफ घर हर किसी की ज़रूरत होता है। A house keep us safe. एक घर हमें सुरक्षित रखता है। A house protect us from heat, rain, wind and storm. एक घर हमारी बचाव करता है। हमारा क्या करता है? बचाव करता है। किस किस से? हीट से, गर्मी से, रेन से, बारिश से, विंड से एंड स्टॉर्म से। जब तेज़ हवाएँ चलती हैं, तूफान आता है, तो उन सबसे हमारी रक्षा कौन करता है? हाउस करता है। अगर बाहर कितनी भी गर्मी हो रही हो और अगर हम घर के अंदर हैं तो हमें गर्मी नहीं लगती। ऐसे ही अगर घर के बाहर बारिश हो रही है और हम घर के अंदर हैं तो हमारे ऊपर इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। बाहर तेज़ तूफान आया हो, हवाएं चल रही हों, लेकिन अगर हम घर के अंदर हैं तो हाउस इन सबसे हमारी क्या करता है? रक्षा करता है, बचाव करता है। Do we all live in same kind of houses? क्या हम सभी एक ही तरह के घर में रहते हैं? बच्चों, जब आप अपने किसी रिलेटिव्स या नेबर के घर जाते हैं तो आप क्या देखते हैं कि उनका घर भी आपके घर जैसा ही है या उनका घर आपसे डिफरेंट है? क्या सेम होता है घर सबका? नहीं, सबके घर क्या होते हैं? डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। Houses are made from material we get in plenty around us. Houses किससे बने होते हैं? उन मटेरियल से बना होता है जो हमारे आसपास बहुत मात्रा में मिलता है। Different places have different type of houses. और अलग-अलग जगह पर अलग-अलग टाइप के हाउस होते हैं। The type of house depend on the weather condition of a place.
और घरों के प्रकार वहाँ की वेदर कंडीशन पर भी डिपेंड करता है कि किसी जगह का वेदर कंडीशन कैसा है। अगर वहाँ बहुत ज़्यादा बारिश है तो डिफरेंट टाइप के घर होंगे, बहुत अधिक ठंडी है तो अलग तरह के घर होंगे, बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिर रही है तो अलग टाइप के घर होंगे। It also depend on the material that are available locally in that place. और ये इस बात पर डिपेंड करता है कि उस जगह पर कौन सी चीज़, कौन सा मटेरियल इजीली अवेलेबल है। हाउस क्या होता है इसको समझने के बाद अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा? टाइप्स ऑफ हाउस, घरों के प्रकार। Based on the type of material used, house are of two type. Material जो हम हाउस बनाने में यूज़ करते हैं उसके आधार पर हम हाउसेस को टू टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं, कच्चा हाउस एंड पक्का हाउस। कच्चा हाउस देखिए बच्चों, यहाँ पर एक कच्चा हाउस की पिक्चर है। ये आपको किस तरह घर दिखाई दे रहा है, ये इसमें किस तरह का मटेरियल यूज़ हुआ है? देखिए, मड, स्ट्रॉ और लीव्स आदि से बनकर ये घर बना हुआ है। और जो ये पक्का हाउस दिख रहा है ये किस किस चीज़ से मिलकर बना हुआ है? Brick, cement, stone, iron, steel आदि से मिलकर बना है। तो ये दोनों मटेरियल के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। कच्चा हाउसेस के बाद अब समझ लेते हैं कि पक्का हाउसेस क्या होते हैं। अब पक्का house is made up with brick, wood, glass, cement and iron. जो एक पक्का हाउस होता है वो किससे मिलकर बना होता है? ब्रिक से, ईंटों से, वुड से, लकड़ी से, ग्लास से, सीमेंट से एंड आयरन से। तो यहाँ पर आपको दिख भी रहा है कि जो ये हाउस बना हुआ है इसमें ब्रिक्स लगी, ब्रिक्स से मिलकर बना हुआ है ये। और क्या क्या हुआ है इसमें? सीमेंट और आयरन और ग्लास से मिलकर बना हुआ है। These houses are expensive. ये हाउसेस महंगे होते हैं क्योंकि इनको बनाने में जो मटेरियल लगा है वो एक्सपेंसिव होता है, महंगा होता है। Pucca houses are permanent and strong building. और जो ये पक्का हाउस होते हैं ये परमानेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि अगर भूकंप आता है या बाढ़ आती है तो आसानी से इनको नुकसान नहीं पहुंचा सकती, क्योंकि जो इनमें मटेरियल यूज़ किया जाता है उसके बाद ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग होते हैं।
एंड स्ट्रॉन्ग बिल्डिंग्स, जैसा मैंने बताया कि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बिल्डिंग होती है। और इसमें ये है, इसमें यूज़ किए जाने वाले मटेरियल जो इसको बनाने में यूज़ किए जाते हैं। तो बच्चों, अब आप समझ गए होंगे कि कच्चा हाउस कैसा होता है और पक्का हाउस कैसा होता है। आप सभी को मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आप जिस घर में रहते हैं वो कच्चा हाउस है या पक्का हाउस है। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा टाइप्स ऑफ कच्चा हाउसेस। कच्चा हाउसेस के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स। सबसे पहला है stilt houses. In a place where it rains heavily, जिस स्थान पर ज़्यादा बारिश होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, people makes houses on stilt with bamboo. तो वहाँ के लोग क्या करते हैं, बैम्बू के सहारे पर कुछ ऊंचाई पर घर बनाते हैं, जिससे क्या होता है, जो बारिश का पानी नीचे भर जाता है वो घरों में नहीं जाता, क्योंकि अगर घर नीचे बनाए जाएँगे तो पानी उनमें भर जाएगा, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा होती है और पानी वहाँ पर भर जाता है। तो पानी घर में ना भरे इसके लिए कुछ ऊंचाई पर ये घर बनाए जाते हैं। ये इस पिक्चर में भी आप आसानी से समझ सकते हैं। ये देखिए, ये बैम्बू से यहाँ पर कुछ ऊंचाई पर यहाँ पर घर बनाया हुआ है। नेक्स्ट है इग्लू। नेक्स्ट क्या है? Igloo. At very cold places houses are built with blocks of ice. जहाँ बहुत ठंडी होती है, बहुत सर्दी होती है, बर्फ़ गिरती है, वहाँ पर घर कैसे बनाए जाते हैं, किसके साथ बनाए जाते हैं? ब्लॉक ऑफ आइस। आइस के ब्लॉक के साथ, बर्फ़ के टुकड़ों से बनाए जाते हैं। दीज आर कॉल्ड इग्लूज. और इन घरों को क्या कहा जाता है? Igloo. People living in these houses are called Eskimos. और जो लोग इन घरों में रहते हैं उन्हें कहा जाता है Eskimos. An igloo protect them from icy cold winds. और जो ये इग्लू होते हैं, बर्फ़ से बने हुए घर, ये एस्किमोज को जो बाहर बर्फीली हवाएँ चलती हैं उनसे इनकी रक्षा करते हैं, बचाव करते हैं। नेक्स्ट है हाउस बोट। तो अगर आप कभी घूमने गए हो कश्मीर में तो वहाँ आपने देखा होगा कि बोट पे कुछ हाउसेस बने होते हैं, तो वही क्या होते हैं, हाउस बोट होते हैं। A house boat is a floating house. क्या होते हैं हाउस बोट? क्या होते हैं? तैरता हुआ घर होता है। In Kashmir some people live in these houses made on boat. और कश्मीर में कुछ लोग इन पर रहते भी हैं, बोट पर ही घर बना होता है और उसमें लोग रहते हैं। अब नेक्स्ट है टेंट। टेंट आपने देखा है बच्चों कभी?
Sometimes people stay in one place for a short time and then move on. कभी-कभी क्या होता है कि लोग कुछ टाइम के लिए एक जगह पर रहते हैं और फिर वहाँ से चले जाते हैं। They live in tent. वे किस में रहते हैं? टेंट्स में रहते हैं। A tent is made of canvas. और एक टेंट जो होता है किससे बना होता है? कैनवस से। It can be easily moved and fixed again. इसको आसानी से मूव भी किया जा सकता है और दोबारा इसको लगाया भी जा सकता है। Soldiers and campers use tents. जो सोल्जर्स होते हैं हमारे और कैंपर्स होते हैं वो टेंट को यूज़ करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है caravan. Caravan is a small house made on a vehicle. ये देखिए, ये आपको क्या दिखाई दे रही है? एक बस दिखाई दे रही है और इसी के अंदर घर जैसी ही व्यवस्था की जाती है। A caravan is a small house made on a vehicle. Vehicle पे ही एक क्या बनाया जाता है? हाउस बनाया जाता है। We can drive the whole house and go to a new place. हम इस पूरे घर को ही ड्राइव करके दूसरी जगह पे ले जा सकते हैं और ख़ुद भी जा सकते हैं। आज की video में हम चैप्टर का हाफ पार्ट ही कवर कर रहे हैं। बाकी का जो पार्ट बचा है उसे हम नेक्स्ट video में कवर करेंगे। और जितना पार्ट हमने पढ़ा है अभी उसको देखने के लिए कि आपको कितना समझ में आया है, यहाँ पर एक छोटी सी book एक्सरसाइज दी गई है, उसको यहाँ पर कर लेते हैं और जान लेते हैं कि हम चैप्टर को कितना समझ पाए हैं। यहाँ पर फाइव क्वेश्चंस दिए हुए हैं और हर एक क्वेश्चन के फोर फोर ऑप्शन हैं। जो करेक्ट ऑप्शन है उस पर आपको टिक करना है। Question A, a house a house protect us from. House हमारा किससे बचाव करता है? Option one rain, option two storm, option three dust, option four all of these. तो हमने पढ़ा था कि जो हाउस होता है हमारा वो हमारी रेन से, स्टॉर्म से, हीट से, डस्ट से, सभी से रक्षा करता है। तो इसमें आंसर क्या आना चाहिए? Option four, all of this. Question B, which of the following is use to make पक्का हाउस? इनमें से कौन सा पक्का हाउस बनाने के लिए यूज़ किया जाता है? Option one cement, option two mud, option three straw, option four none of these. Cement, mud, straw, इनमें से आपको बताना है कि पक्का हाउस बनाने के लिए हम कौन सा यूज़ करते हैं। तो मड और स्ट्रॉ तो हम किसके लिए यूज़ करते हैं? कच्चा हाउस के लिए, और सीमेंट यूज़ करते हैं पक्का हाउस के लिए। तो इसका आंसर आएगा option one. Question C, Eskimos live in, Eskimos जो होते हैं वो रहते हैं कहाँ पर? Option one stilt house, option two tent, option three igloos, option four house boat. तो किस में रहते हैं बच्चों एस्किमोज? इग्लूज में, option three. Question D, a tent is made of, tent किससे बना होता है? Option one wood, option two canvas, option three block of ice, option four mud. तो किससे बना होता है बच्चों टेंट? कैनवस से, option two. Question E, a moving house is called, जो मूविंग हाउस होता है वो क्या कहलाता है? Option one tent, option two caravan, option three stilt house, option four कच्चा हाउस। क्या कहलाता है बच्चों? कैरावन, ऑप्शन टू। तो ये थी हमारी आज की video, और इसी चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए हमारी नेक्स्ट video ज़रूर देखिए, और उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना है। अगर आपको ये video पसंद आई तो इस video को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और लास्ट में यही कहूँगी, घर पर रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.